फरीदाबाद में झेलम एक्सप्रेस ट्रेन के एसी कोच से महिला को टीटी ने चलती ट्रेन से बाहर फेंक दिया। जी हां, महिला ट्रेन और प्लेटफॉर्म के बीच में फंसकर घायल हो गई। समय रहते आरपीएफ के जवानों ने चैन पुलिंग कराकर ट्रेन को रुकवाया और बड़ी मुश्किल से महिला को ट्रेन के नीचे से निकालकर अस्पताल भिजवाया। महिला की हालत अभी गंभीर बताई जा रही है। उसके सिर, पैर, हाथ पर चोट आई है। महिला की शिकायत पर जीआरपी थाना पुलिस ने TTE के खिलाफ हत्या करने का प्रयास की धाराओं के तहत केस दर्ज कर लिया है। अभी टीटी की पहचान नहीं हो पाई है। एसजीएम नगर निवासी भावना झांसी से अपनी रिश्तेदारी में शादी समारोह में शामिल होने के लिए जा रही थी। उनकी बेटी उन्हें फरीदाबाद स्टेशन पर छोड़ने आई। वह जनरल टिकट लेकर झेलम एक्सप्रेस ट्रेन के एसी कोच एक में चढ़ गई। इसी दौरान ट्रेन चल पड़ी। महिला ने बताया कि टीटी ने चलती ट्रेन से उन्हें पहले उनका सामान बाहर फेंक दिया, फिर उन्हें धक्का मार दिया। महिला प्लेटफॉर्म पर गिरते ही ट्रेन और प्लेटफॉर्म के बीच में फंस गई, जिसके बाद आरपीएफ कर्मी ने ट्रेन पुलिंग कराई। लोगों की मदद से उसे ट्रेन के नीचे से निकाला गया। उसके दाएं हाथ के अंगूठे, सिर, कूल्हा व पैर में गंभीर चोटें आई हैं। उनका एनआईटी स्थित ईएसआई अस्पताल में इलाज चल रहा है। महिला की शिकायत पर जीआरपी ने हत्या के प्रयास की धारा के तहत टीटी के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। जीआरपी थाना प्रभारी राजपाल का कहना है कि रेलवे से टीटी के बारे में रिकॉर्ड तलब किए जा रहे हैं। अभी आरोपी की पहचान नहीं हो पाई है।